Hey everyone, welcome to the channel. जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह आठ बजे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग कवर करते हैं इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। तो कल अपना सेशन नहीं हो पाया था, कल बहुत ज़्यादा म्यूज़िक था तो उसकी वजह से। तो होपफुली कि हाँ, तो अभी सभी लोग लाइव आ गए होंगे। Good morning, good morning everyone. सुबह के आठ बज के सात मिनट हो चुके हैं और हम लोग दो दिन का इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर है जो कि कल कवर कर, आज कवर करने वाले हैं। एक तो कल का भी सेशन कवर करेंगे, कल की भी जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, और आज जो संडे है, वैसे संडे को अपनी क्लास नहीं होती लेकिन कल नहीं हुई थी इसलिए हम लोग इसको आज कवर कर रहे हैं। तो आज संडे का जो न्यूज़पेपर है वो भी हम लोग कवर कर रहे हैं। I am not in the house, तो स्मार्ट बोर्ड पर क्लास नहीं हो रही है। जनरल हम लोग, अ, इसको मैं ओबीएस से जो है वो वीडियो को आप लोगों के लिए लाइव कर रहा हूँ। ऑलराइट, चलिए, good morning, good morning everyone. Shiv, Krishna, Suryan, Satpal, Chetan, good morning everyone. ठीक है, तो बहुत कुछ है जो कि सीखने वाले हैं, बहुत कुछ है जो कि जानने वाले हैं दो दिन के अंदर देश में दुनिया में क्या हुआ। और सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो टोटल दो दिन की अगर मैं डिस्कशन करें अपन, तो the Hindu से आपको नियर बाय सात आर्टिकल्स है जो कि आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, आपको सामने यहाँ पे नज़र आ रहा होगा। एक minute. Good morning, good morning everyone. हाँ, तो हम्म, तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे the Hindu से आपको सात आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे। Indian express से तीन है, फाइनेंशियल से दो है, जनसत्ता से कुछ भी नहीं है, PIB, पीआरएस और बाकी सब सोर्सेज से दो आर्टिकल आपको और देखने को मिलेंगे। ऑलराइट, सबसे पहले आ, जैसा कि आपको मालूम है मकर संक्रांति है और आप लोगों के लिए class24 पे ऑफर्स हैं। तो अगर आप एसएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप kite K I T E kite fifty use कर सकते हैं, आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। बाकी जितने भी बैचेज हैं जैसे कि आ, मेरी क्लास है या फिर बाकी सब है, तो आप यहाँ पे काइट ट्वेंटी है जो कि काम में ले सकते हैं। जैसे कि शिप्रा मैम का बैच है, ए एल पी का बैच है, ई ओ आर ओ का बैच है, है ना। यहाँ पे सब जगह पे आपको ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। आपको काइट ट्वेंटी है जो कि यूज़ करना है। यूजीसी नेट के लिए आप जे आर एफ अड्डा यूज़ कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, जहाँ पे आपको काइट टेन है जो कि यूज़ करना है, जिससे आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। ऑलराइट, आपको इस तरीके से class24 ऐप डाउनलोड करनी है, ओपन करके प्रिपरेशन में जाना है। यहाँ पे सारे कोर्सेज आपको अवेलेबल हो जाएंगे। और एसएससी के लिए काइट फिफ्टी यूज़ कर सकते हैं, बाकी सारे एग्जाम के लिए काइट ट्वेंटी और नेट जे आर एफ के लिए काइट टेन आप यूज़ कर सकते हैं। आज का कोट ऑफ the day है, don't let what you can not do interfere with what you can do. देखो, ज़िंदगी में दो चीज़ें होती है। एक ऐसे कई सारे, अ, इवेंट्स होते हैं हमारी ज़िंदगी में जहाँ पे हमारे हाथ में कोई कंट्रोल नहीं होता, है ना। एक तो होता है कि जहाँ पे हमारे हाथ में कुछ है ही नहीं, मतलब अक्सर लोग इस चीज़ को लेकर भी परेशान रहते हैं। जब आपने पूरी कोशिश कर ली और जब कोई चीज़ आपके हाथ में है ही नहीं, तो क्या आपको लेकर उसको लेकर स्ट्रेस या परेशान होने की ज़रूरत है? नहीं है। लेकिन कोई चीज़ ऐसी होती है जो आपके हाथ में होती है, जो आप खुद कर सकते हो, जो आपके पास ऑप्शन होता है करने का, आप उसको अच्छे तरीके से कर सकते हो। जैसे कि आपका हार्ड वर्क है, अगर आप ये नहीं कर रहे हो ना तो डेफिनेटली आपको परेशान होना चाहिए।
तो ये सोचना समझना भी बहुत ज़रूरी है कि कौन सी कंडीशन में आपको स्ट्रेस लेना है, नहीं लेना है, आपको कैसे बिहेव करना है। तो कुछ चीज़ें जो हाथ में नहीं है उनको छोड़ दो, जो भी होगा अच्छा होगा। जो चीज़ें आपके हाथ में होती है उसको लेकर काम करो, मेहनत करो, ताकि आप और बेहतर है जो कि उसको बना सको और वहीं से आपको रिजल्ट भी देखने को मिलेंगे। ऑलराइट, तो उम्मीद करता हूँ कि आप इन दोनों चीज़ों के डिफरेंस के बारे में समझोगे, है ना। चलो नेक्स्ट देखते हैं आज के the Hindu के फ्रंट पेज पे तरफ चलते हैं। आज नहीं मतलब कल सैटरडे का है और संडे का भी हम लोग देखेंगे। तो सैटरडे का फ्रंट पेज अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे सबसे पहले तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने हेट स्पीच को लेकर स्टेटमेंट दिया है। बोला है कि गवर्नमेंट ने कितने टाइम के अंदर कितने लोगों के ऊपर है जो कि एक्शन लिया है हेट स्पीच को लेकर, आपको मालूम है। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने भी टीवी एंकर्स हैं, जो ये मीडिया वाले हैं, बहुत सारे जो डिबेट करते रहते हैं। अगर आप किसी भी न्यूज़ चैनल के डिबेट का वो देखोगे कि किस मुद्दे पे कितना डिबेट हुआ है, तो सेवेंटी टू एटी परसेंट आपको वहाँ पे डिबेट जो है वो हेट स्पीचेस, रिलीजन वाले मुद्दे, है ना, कास्ट वाले मुद्दे, इन सब के ऊपर ही, इंडिया पाकिस्तान, इन सब के ऊपर ही आपको सेवेंटी टू एटी परसेंट देखने को मिलेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसी चीज़ को लेकर यहाँ पे चिंता है जो कि व्यक्त करी है, गवर्नमेंट को भी बोला है। ओके, यहाँ पे गवर्नमेंट के स्पेंडिंग को लेकर बताया गया है कि गवर्नमेंट ने जो खर्चा किया है ताकि इन्वेस्टमेंट, कैपिटल स्पेंडिंग बढ़ाया है सरकार ने, वो बताया है। इसरो की रिपोर्ट के हिसाब से जोशीमठ है ना, जहाँ पे अभी घरों में दरार आ गई थी अर्बनाइजेशन की वजह से, तो वहाँ पे बोला है कि साढ़े फाइव पॉइंट फोर सेंटीमीटर श्रिंक हो गया है सिर्फ बारह दिनों के अंदर, यानी कि सैंक मतलब श्रिंक मतलब नीचे की तरफ चला गया है, है ना, मतलब उसकी जो एलिवेशन है वो नीचे की तरफ चला गया, मतलब 5.4 सेंटीमीटर 12 दिन के अंदर, सिर्फ 12 दिनों के अंदर। ओके, तो हिमालयाज़ के अंदर जो अनरेगुलेटेड जो इतना ज़्यादा कंस्ट्रक्शन हुआ है ना, उसका ये इम्पैक्ट है जो कि देखने को मिला है। हिमाचल प्रदेश के अंदर ओल्ड पेंशन स्कीम लागू कर दी गई है। यहाँ पे तमिलनाडु के सीएम का स्टेटमेंट है और यहाँ पे जेडीयू आरजेडी का मुद्दा है और ये स्नोफॉल है जो कि आपको रिसेंटली श्रीनगर के अंदर देखने को मिली है। तो ये पूरा का पूरा फ्रंट पेज है जो कि आपके सामने है। ऑलराइट, हमारे लिए फ्रंट पेज पे कुछ भी खास ऐसा नहीं है, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं जो कि है पेज नंबर पाँच। यहाँ पे हम लोग जो डिस्कशन करेंगे कोलम के बारे में करेंगे। ये बहुत इंटरेस्टिंग न्यूज़ है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। देखो कोलम है ना, इंडिया का फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लिटरेट डिस्ट्रिक्ट है जो कि बन चुका है। मतलब समझ रहे हो कि कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पूरे डिस्ट्रिक्ट के अंदर सबको मालूम है, कॉन्स्टिट्यूशनल लिटरेट डिस्ट्रिक्ट। ओके, जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लीजिए एक महिला है यहाँ पे जिनका नाम शांता है, है ना। अब उनको कुछ टाइम पहले नहीं पता था कि लिबर्टी ऑफ एक्सप्रेशन क्या होते हैं, इक्वालिटी क्या होती है, फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं, ड्यूटीज़ क्या होती है। ओके, लेकिन 63 की एज में अब उनको सब कुछ मालूम है। क्यों? क्योंकि उस पूरे डिस्ट्रिक्ट के अंदर, कोलम के अंदर, है ना, केरला के इस कोलम के अंदर हर घरों के अंदर जो है कॉन्स्टिट्यूशन की पूरी जानकारी है। तो इस फोटो में आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे भगवान की तस्वीर है और साथ में कॉन्स्टिट्यूशन की भी तस्वीर है जो कि यहाँ पे लगा रखी है। यानी कि हर किसी को प्रिम्बल के बारे में मालूम है, हर किसी को पूरे फंडामेंटल राइट्स के बारे में, कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में जानकारी है। तो यहाँ पे सीनेटर्स बनाए गए थे, 2200 ट्रेनर बनाए गए थे, उन्होंने इसके बारे में काफ़ी प्रमोशन किया। 7 महीने का कैंपेन चला, स्कूल, ऑफिसेज, ट्राइबल काउंसिल के द्वारा आ, हर जगह पे इसको चलाया गया। और फाइनली दोस्तों इंडिया का फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेट डिस्ट्रिक्ट है जो कि कोलम बन गया है। क्या अमेजिंग बात है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये भगवान की तस्वीर है और उसके ऊपर जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन भी जो है यहाँ पे लगा रखा है, प्रेम्बल लगा रखा है बेसिकली यहाँ पे। ऑलराइट, चलिए कुछ और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि आपके कॉन्स्टिट्यूशन से संबंधित है और आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे कि फर्स्ट प्रेम बिहारी नारायण रायजादा। कौन है प्रेम बिहारी नारायण? ये वो पर्सन थे दोस्तों इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जिन्होंने अपने हाथों से लिखा था, है ना, जिनकी हैंडराइटिंग बहुत ही अमेजिंग थी और इटैलिक स्टाइल के अंदर उन्होंने ब्यूटीफुल कैलीग्राफी के माध्यम से हमारे कॉन्स्टिट्यूशन है जो कि लिखा है। ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन प्रेम बिहारी जी के द्वारा लिखा गया। ओके, 254 पेन जो है इन्होंने होल्डर काम में लिए थे। 6 महीने हैं जो कि इनको पूरा कॉन्स्टिट्यूशन लिखने में लगे थे, है ना। अभी हमारे जो पार्लियामेंट है उसके अंदर हीलियम के अंदर है जो कि ये रखा हुआ है, हीलियम के अंदर आ, हीलियम फील्ड करके जो है हमने इसको ओरिजिनल कॉपी इसको हिंदी और English दो लैंग्वेज में लिखी गई थी, उसको हमने रख रखा है। ठीक है, जब इनसे फ़ीस के बारे में पूछा गया कि भाई कितनी फ़ीस लोगे आप, तो इन्होंने बोला कि मुझे फ़ीस नहीं चाहिए, मैं चाहता हूँ कि मेरा नाम हर एक पेज के ऊपर आए और लास्ट पेज के ऊपर मेरे ग्रैंडफादर का नाम है जो कि लिखा हुआ है। तो आज अगर आप देखते हो तो आपको ओरिजिनल के अंदर उनका नाम भी मिलेगा। ओके, इसके अंदर कुछ अच्छे आर्टिस्टिक वर्क भी कर रखे हैं। तो वो शांति निकेतन के आर्टिस्ट थे आचार्य नंदलाल बोस, है ना, उन लोगों ने मिलकर है जो कि इसके ऊपर ऊपर की साइड अगर आप देखोगे ना तो वहाँ पे बहुत ही अमेजिंग ड्राइंग हो रखी है, तो वो उन्हीं के द्वारा करी गई थी। तो टोटल जो हमारे खर्चा आया था वो 64 लाख रुपीस का आया था उस ज़माने के अंदर। 2 साल 11 महीने 18 दिन है जो कि भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन को लिखने में क्रिएट होने के अंदर है जो कि टोटल लगे थे। ओके, दुनिया का सबसे लॉन्गेस्ट है, 1.46 लाख वर्ड है जो कि टोटल आपको देखने को मिलते हैं, है ना। और बहुत ही अमेजिंग कॉन्स्टिट्यूशन है जो कि हमने दुनिया के कॉन्स्टिट्यूशन से बोरो करके बनाया है। ऑलराइट, तो इसको बोरोइंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन इसलिए कहते हैं क्योंकि दुनिया के जो भी कॉन्स्टिट्यूशन है उनमें जो जो अच्छी चीज़ें हमें लगी वो सब हमने जो है वो लेकर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डाल ली। आगे बात करते हैं, देखो आपको मालूम है कि देश में बहुत जगह पे ऐसे होते हैं कि कुछ ऐसे फेस्टिवल्स होते हैं जहाँ पे एनिमल को यूज़ किया जाता है, है ना। तो उसी के अंदर एक जो फेस्टिवल है वो है कॉक फाइट का फेस्टिवल। ओके, मुर्गे हैं जो कि लड़ाई जाते हैं। तो ऐसे बहुत सारे फेस्टिवल्स हैं, आपने जल्लीकट्टू का नाम सुना होगा, कंपाला का नाम सुना होगा, है ना। तो ये कॉक फाइट को भी बैन कर रखा है। वैसे तो आंध्र प्रदेश के अंदर इवन दो आपको बहुत गाँव के अंदर ये फेस्टिवल जो है सेलिब्रेट करते हुए तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका, पुडुचेरी, बाकी सारे स्टेट के भी लोग यहाँ पे देखने को मिलेंगे।
है ना। 3 दिन का होता है वैसे, संक्रांति के टाइम पे होता है। कई सारे सेलिब्रिटीज़ भी यहाँ पे देखने को मिलते हैं। इसको नॉर्मली कोडी पंडेलू है जो कि कहा जाता है। क्या बोलते हैं? कोडी,
तो
अ, पंडेलू, ये इसको नॉर्मली कहा जाता है। संक्रांति के ऊपर इसको मनाया जाता है, ठीक है गाइस। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो और भी देश में बहुत सारे हैं, बहुत सारे फेस्टिवल है। धीरिये करके है, गोवा में होता है, कंपाला बफेलोस का कर्नाटका में, फॉक्स दर्शन भी होता है एक, है ना, तमिलनाडु के अंदर। एक बुलबुल रोज़ई होता है आसाम के अंदर। एक फ्रॉक वेडिंग भी होती है, ये भी आसाम के अंदर ही होती है,
युगांडा
ठीक है। तो ये सारे के सारे कुछ ऐसे फेस्टिवल्स हैं जो कि जहाँ पे एनिमल इन्वॉल्व है। हालांकि, अ, ये सब इलीगल है, वैसे तो मेजरली इलीगल है, अ, लेकिन फिर भी आपको सब जगह पे देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं जो कि नेक्स्ट है, हम लोग बात करेंगे यहाँ पे इस पेज पे अ, एक और इम्पोर्टेंट इशू के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हो एक किताब है जो कि यहाँ पे मनसुख मंडाविया जी के हाथ में है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो इंडिया ने कैसे खुद की वैक्सीन बनाई, कोविड की जर्नी, जर्नी कैसे रही, इसी को लेकर एक किताब लिखी गई जिसका नाम है ब्रेविंग ए वायरल स्टॉर्म। तो इस किताब को लिखा गया आशीष के द्वारा। आशीष आपको नाम ध्यान रखना है, चंदोरकर, आशीष चंदोरकर और सूरज, इन दोनों के द्वारा एक किताब है जो कि लिखे गया। सूरज सुधीर और आशीष चंदोरकर, इन दोनों ने ये पूरी स्टोरी है जो कि लिखी है कि कैसे इंडिया ने दोनों वैक्सीन है जो कि बनाई है कोविड नाइन्टीन से फाइट करने को लेकर। ऑलराइट, तो दोनों के नाम और किताब का नाम, ये दोनों आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। नेक्स्ट है पेज नंबर 10, यहाँ पे बात करेंगे तो सोल ऑफ स्टील के बारे में। देखो आपने कभी आयरन मैन चैलेंज के बारे में सुना है? एक बहुत ही फेमस आयरन मैन ट्रायथलॉन होती है, है ना, ट्रायथलॉन होती है। आयरन मैन ट्रायथलॉन बहुत ही फेमस इवेंट होता है पूरी दुनिया में। इसमें क्या होता है कि आपको 17 घंटे के अंदर, 17 आवर्स में आपको क्या करना पड़ता है, आ, 42 किलोमीटर तो रनिंग करनी पड़ती है, पहले भी बताया था मैंने इसके बारे में आपको। 4 किलोमीटर की स्विमिंग करनी पड़ती है और वन फिफ्टी, सॉरी, ढाई सौ किलोमीटर की आपको साइकिलिंग करनी पड़ती है। ये सारा काम आपको मिलाकर कितने 17 घंटे के अंदर है जो कि करना पड़ता है। अगर आप कर देते हो तो आपको टाइटल मिलता है आयरन मैन का। कुल मिला के टाइटल वैलिडेशन नहीं है, वैलिडेशन है आपकी फिटनेस का लेवल कितना अमेजिंग है। कोविड से पहले मैंने भी स्टार्ट किया था, रनिंग जो है वो मैंने पूरी कर ली थी, आ, मतलब ये मैंने 3 से 4 मैराथन जो है वो मैंने भागी थी, तो रनिंग मेरा सॉर्टेड आउट हो गया था। स्विमिंग और साइकिलिंग के ऊपर मूव ऑन करने वाला था, इतने में कोविड आ गया और उसके बाद नहीं हो पाया। <laughs> ठीक है, तो आयरन मैन ट्रायथलॉन कहते हैं इसको। पूरी दुनिया भर में इवेंट होता है, इंडिया में भी हुआ था अभी, हाफ आयरन मैन इवेंट है जो कि गोवा में कुछ साल पहले हुआ था। ओके, अब इसी की तर्ज पे हमारे इंडिया में भी स्टार्ट किया गया है आयरन मैन ट्रायथलॉन के जैसे ही यहाँ पे soul of steel. Soul of steel, आप नाम से सुन समझ रहे हो ना कि इस, ऐसा बंदा जिसका सोल भी जो है वो स्टील का बना हुआ है। ये चैलेंज इंडिया में लॉन्च किया गया है। ऑलराइट, और कहाँ पे? उत्तराखंड के अंदर इसको लॉन्च किया गया है। इसको एक क्लॉ ग्लोबल करके कंपनी है वो इसको करवा रही है, ठीक है। इसमें कई सारे वेटरन्स होंगे, कई सारे जवान होंगे। इसके अंदर वैसे 18 से 30 साल की एज लिमिट है जो कि रखी गई है। आयरन मैन में आ, कोई एज लिमिट नहीं होती, 60 70 80 जिसको जितना होना है उतना ही कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। ओके, आयरन मैन ट्रायथलॉन से भी खतरनाक एक और इवेंट होता है जिसका नाम होता है अल्ट्रामैन, है ना। तो अल्ट्रामैन अपने वो एक, एक वो है, क्या नाम है, अपने रनर है ना इंडिया के, जो पहले मॉडल थे, एक्टर थे, नाम भूल गया मैं उस बंदे का, उसने पूरा कर रखा है, एकमात्र वही है इंडिया में तो, है ना, ठीक है। चलो तो ये वाली बात हो गई, आगे बात करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो राजनाथ सिंह जी के द्वारा पुष्कर सिंह धामी जो वहाँ पे सीएम है उनके द्वारा ये रैली भी एक स्टार्ट करी गई है वेटरन्स की, जो हमारे पुराने जवान हैं उनके द्वारा। तो इंडोरेंस चैलेंज है ना, सोल ऑफ स्टील है जो कि देहरादून के अंदर इसको लॉन्च है जो कि किया गया। और यहाँ पे टूरिज्म प्रमोट किया जाएगा बॉर्डर एरियाज़ के अंदर, हाई एल्टीट्यूड में यहाँ पे रनिंग होना, 12 इंडियन पार्टिसिपेंट है, 6 इंटरनेशनल टीम्स हैं 18-30 साल के, तो वो सब लोग यहाँ पे पार्टिसिपेट करने वाले हैं। ऑलराइट, हमारे यहाँ पे first armed forces veteran day 2016 में सेलिब्रेट किया था। इस बार वेटरन्स को क्यों इंक्लूड किया गया है? क्योंकि 14 जनवरी को हमारे यहाँ पे वेटरन डे मनाया जाता है। ओके, ठीक है, और उसी दिन वैसे कोइंसाइड होता है जो हमारे फर्स्ट आर्मी फील्ड थे, फील्ड मार्शल थे करियप्पा जी, उनका रिटायरमेंट भी हुआ था 14 जनवरी को, है ना। चलिए Indian express के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो, आपने मूवी देखी है मंजूनाथ, एक बहुत ही फेमस और एक बहुत ही अच्छी मूवी है। मुझे मालूम है नहीं देखी होगी आपने क्योंकि आप अच्छी पिक्चर हैं, आपसे बहुत दूर हैं। तो <laughs> एक बहुत ही अच्छी मूवी है मंजूनाथ करके, और एक लाइफ के ऊपर है मंजूनाथ के। मंजूनाथ कौन था? एक आई I am graduate बंदा था, 27 साल का था और एक ऑयल कंपनी के अंदर काम किया करता था, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के अंदर सेल्स मैनेजर के तौर पे। ओके, उसने कई सारे करप्शन है जो कि यूपी के उजागर करे थे, उस वजह से उसका मर्डर कर दिया गया था। तो मर्डर के अंदर जो लोग इन्वॉल्व थे उनको लाइफ इम्प्रिजमेंट मिला था, लेकिन अभी 17 साल के बाद में उनको छोड़ दिया गया ये बोल के कि उनका अच्छा बिहेवियर था। ओके, तो उसी को लेकर ये न्यूज़ है। और 6 लोगों को लाइफ सेंटेंस की सज़ा हुई, जिसमें से एक को अभी गुड कंडक्ट के लिए छोड़ दिया गया। तो ये मूवी है, कभी आप देख सकते हो Manjunath, seven point two I M D B rating है, बहुत ही अच्छी मूवी है, देखिएगा ज़रूर, है ना। चलिए आगे बात करते हैं the Hindu के फ्रंट पेज पे आज की। तो आज की बात करोगे तो फ्रंट पेज पे तो जोशीमठ के बारे में है, लक्षद्वीप के अंदर एक एमपी को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया, उसने मर्डर के ऊपर चार्जेस हैं उसके ऊपर, और यहाँ पे दोस्तों बॉर्डर विलेजेस को लेकर है। फ्रंट पेज पे कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट पेज की बात करें तो यहाँ पर हमारे लिए एक न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, ये वाली बात करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो एक बहुत ही ब्यूटीफुल फोटो है जो कि कई सारे बच्चे हैं जो कि फिशिंग कम्युनिटी इवेंट के अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हैं on the occasion of Bhogali Bihu.
ठीक है, भोगाली बिहू ये नाम है फेस्टिवल का, समझ गए मेरी बात। ये कहाँ पे? गुवाहाटी के आउटस्कर्ट्स के अंदर देखने को, मतलब गुवाहाटी के अंदर, आसाम के अंदर आपको देखने को मिलेगा। अब देखो कि जब मकर संक्रांति आती है ना तो पूरे देश में अलग-अलग इवेंट्स हैं जो कि मनाए जाते हैं। सेम फेस्टिवल लेकिन नाम बहुत अलग-अलग होते हैं। पंजाब में दोस्तों एक दिन पहले लोहड़ी होती है, है ना। वैसे ही कश्मीर में इसको शिशुर संक्रांत कहते हैं। मेघ साजी इसको हिमाचल प्रदेश में कहते हैं। खिचेरी इसको उत्तर प्रदेश में, बिहार झारखंड में मकर संक्रांति कहते हैं। आसाम में भोगाली या फिर माघ बिहू है जो कि कहते हैं। वैसे वेस्ट बंगाल में इसको पौष संक्रांति, उड़ीसा में मकर संक्रांति, है ना, और थाई पोंगल तमिलनाडु में, मकरा विलाकू जो है इसको केरला में कहते हैं, और उत्तरायण इसको गुजरात के अंदर कहते हैं। तो अलग-अलग नाम हैं और पेपर में पूछते भी हैं, है ना, कि ये फेस्टिवल कौन से स्टेट में मनाया जाता है। तो ये सारे मकर संक्रांति के डिफरेंट डिफरेंट नेम्स हैं जो कि विंटर हार्वेस्टिंग फेस्टिवल के तौर पे मनाए जाते हैं। एक्चुअली इस टाइम पे हार्वेस्टिंग होती है तो इसीलिए इसको पूरे देश में मनाया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो अलग-अलग नाम है सब जगह पे, है ना। गुजरात के अंदर अलग है। ओके, चलिए नेक्स्ट है पेज नंबर छः। यहाँ पे ये नीला कुरुंजी जो है ना सेंचुरी, ये केरला का है एक्चुअली, अभी तक स्टार्ट नहीं हुई, बहुत सालों से इसके बारे में चर्चा ही होती जा रही है। यहाँ पे देखिए दे भी रखा है, यहाँ पे अरब जो सबरीमाला टेम्पल है, यहाँ पे फेस्टिवल के अंदर कई सारे अटेंडेंस है जो कि देखने को मिले। और ये रहा केरला का, है ना, मकार विलाकू जो फेस्टिवल है जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे थे। ठीक है, चलिए खिचड़ी, हाँ खिचड़ी फेस्टिवल कहते हैं कहाँ पे, खिचड़ी कहाँ पर, उत्तर प्रदेश के अंदर, है ना। चलो ठीक है, आगे बात करें। नेक्स्ट है जो कि पेज नंबर नौ पे, यहाँ पे गंगा सागर मेला के बारे में बात करी गई है। और एक और इम्पॉर्टेंट है, है जो कि है पॉलिसी को लेकर। तो राजस्थान फर्स्ट स्टेट है जो कि बन चुका है जिसने ब्लाइंडनेस कंट्रोल पॉलिसी है जो कि इम्प्लीमेंट करी है। देखो आपको मालूम है राइट टू साइट भी हमारा फंडामेंटल राइट है, समझ गए। राइट टू साइट यानी कि देखने का जो हमारा राइट है वो भी तो एक फंडामेंटल राइट है। तो इसको इंश्योर करने के लिए हर एक स्टेट को एक पॉलिसी है जो कि बनानी चाहिए ताकि कम से कम लोग हैं जो कि ब्लाइंडनेस के शिकार हो। तो अभी हमारे यहाँ पे जो स्टेट के अंदर जो प्रिवलेंस रेट है वो 1.1% थी 2020 में। इसको टारगेट किया गया है कि ये 0.3% है जो कि इसको कर दिया जाए। ओके, तो मैंडेटरी यहाँ पे कर दिया गया है कि लोग सेंटर्स पे कॉर्निया के ट्रांसप्लांटेशन होंगे, आई बैंक होंगे मेडिकल कॉलेजेस के अंदर, है ना। कॉर्निया कलेक्ट किया जाएगा प्राइवेट बॉडीज़ के द्वारा, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, फाइनेंशियल हेल्प है जो कि अवेलेबल करवाई जाएगी। तो Rajasthan became the first state to implement a policy to control blindness. Okay, तो ब्लाइंडनेस कंट्रोल पॉलिसी है जो कि राजस्थान के द्वारा इंप्लीमेंट करी गई है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो वेटरन डे। तो हमारे जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है अनिल चौहान साहब, army chief Manoj Pande, navy chief हमारे हरि सिंह जी, ठीक है, अनिल चौहान साहब तो हमारे सी डी एस हो गए, आर्मी चीफ हो गए मनोज पांडे, नेवी के हो गए हरि कुमार और आर्मी एयरफोर्स के हो गए वी आर चौधरी। तो ये सब यहाँ पे आपको एक साथ देखने को मिलेंगे क्योंकि अभी नेशनल वॉर मेमोरियल पे हमने आर्म्ड फोर्स वेटरन डे जो है वो सेलिब्रेट किया फोर्टीन ऑफ जनवरी को। हमारे जवान जिन्होंने जो कि शहीद हुए हैं उनको हम लोग याद करते हैं। सबसे पहली बार दुनिया में 11 नवंबर को दोस्तों ये आर्मिटाइज डे है जो कि मनाने की शुरुआत करी गई है ना। आर्मिटाइज का मतलब होता है जब दो देश आपस में संधि करते हैं कि हम लोग युद्ध नहीं करेंगे या रोक लेंगे, है ना। तो ये 11 नवंबर को पूरी दुनिया भर में दिन है जो कि माना गया। सबसे पहले 11 नवंबर 1919 को जब वर्ल्ड वॉर वन का अंत हुआ ना, तब इसकी मनाने की शुरुआत करी गई। हमने 11 नवंबर नहीं रखा, हमारे यहाँ पे 1926 के अंदर दोस्तों कांग्रेस के द्वारा रेजोल्यूशन पास किया गया। फाइनली 2017 के अंदर दोस्तों हमने आर्मिटाइज डे का नाम चेंज करके आर्म्ड फोर्स वेटरन डे है जो कि रखा। ठीक है गाइस, यहाँ पे सारे चीफ है जो कि अवेलेबल होते हैं। इसी प्रकार से 14 जनवरी को हमारे फील्ड मार्शल जो थे Cariappa ji, first commander in chief Indian army forces के, वो भी दोस्तों रिटायर हुए थे। ओके, चलिए आ, साथ में आज है fifteenth of January. Fifteenth of January को आपके आर्मी डे भी मनाया जाता है। तो fifteenth January 1949 को जो हमारे फील्ड मार्शल थे करियप्पा जी, ओके, वो भारत के first Indian commander in chief है जो कि बने थे। सन, सर फ्रांसिस जन, जो था जनरल जो थे, उनसे जो लास्ट ब्रिटिश पर्सन थे जिन्होंने इस पोजीशन को होल्ड किया है ना, उनसे हमने ये इंडियन है जो कि बने थे। जय हिंद का नारा है जो कि उनके द्वारा दिया गया था। ठीक है गाइस, दो ही आर्मी ऑफिसर हमारे 5 स्टार रैंकिंग के फील्ड मार्शल बने हैं, एक तो करियप्पा जी और एक हमारे मैनिक, मानेकशॉ। ओके, इंडियन आर्मी को दोस्तों पूरी दुनिया में फोर्थ जो है स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मी जो है वो बताया गया था ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021 में। 1895 में दोस्तों ब्रिटिशर्स के द्वारा फॉर्मेशन किया गया है ना, और बाद में हमने इसको ईस्ट इंडिया कंपनी को इंडियन आर्मी है जो कि बनाया। इसमें 50 पैरामीटर होते हैं, तब आपकी रैंकिंग है जो कि ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स की निकाली जाती है। इसके अलावा एक और बहुत इंटरेस्टिंग बात हुई है स्वीडन के अंदर, जो अपर स्वीडन है ना, इसने अनकवर किया है यूरोप का लार्जेस्ट डिपॉजिट ऑफ मिनरल्स, और ये ग्रीन व्हीकल में बहुत काम आने वाले हैं। देखो आपको मालूम है चाइना की मोनोपोली है जब हम लोग रेयर अर्थ मेटल्स के बारे में बात करते हैं, और जो रेयर अर्थ मेटल्स होते हैं ना, जो 17 एलिमेंट्स है, ये बहुत ही क्रूशियल होते हैं कटिंग एज टेक्नोलॉजी के लिए, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए, विंड टर्बाइन के लिए बहुत काम आते हैं, क्लाइमेट के लिए बहुत काम आते हैं। लेकिन अभी क्या है कि चाइना का और रशिया का पूरी दुनिया पे कंट्रोल है, तो अब यूरोप और अमेरिका ये सब चाहते हैं कि ये लोग भी मिलकर रेयर अर्थ मेटल के ऊपर काम करें। तो स्वीडिश माइनिंग कंपनी है, उसने दोस्तों क्या किया है, इसके ऊपर काम करना स्टार्ट किया है। उसने स्वीडन के अपर रेंजेस के अंदर इस आर्टिक सर्कल के पास में बहुत सारे डिपॉजिट है जो कि पता लगाए हैं। अब ये डिपॉजिट के ऊपर ये लोग 10 से 15 सालों के अंदर डिलीवर कर देंगे मार्केट में, और उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो अपनी पूरी कर लेंगे। ऑलराइट, तो ये एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है जो कि एन एल के ए बी ये कंपनी का नाम है।
है ना। किरुना करके नॉर्दर्न स्वीडन की सिटी है, वहाँ पर ये देखने को मिले हैं। ओके गाइज, बहुत ज़्यादा आप इसको अभी लार्ज माइनिंग अभी यूरोप में होती नहीं है और डिफिकल्ट है वहाँ पे करना, लेकिन अब ये धीरे धीरे इसके ऊपर काम करना स्टार्ट कर देंगे। चलिए नेक्स्ट है जो कि है इंडियन सुपर फूड को लेकर। देखो ये इंडियन सुपर फूड ऐसे सुपर फूड है जो कि आपके डाइट में होने चाहिए, जो आपको बहुत हेल्दी रखने में काम आएंगे। हल्दी हो, आंवला हो, अश्वगंधा हो, मखाने हो, तुलसी हो गया, जैक फ्रूट, बनाना, घी, कोकोनट ऑयल, ये आपकी बॉडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ये आपको बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट अवेलेबल करवाते हैं, आपको डायबिटीज़ प्रिवेंट करते हैं, कैंसर प्रिवेंट करते हैं, है ना, आपकी बॉडी को बिल्कुल एंड क्लीन करने में काम आते हैं। ओमेगा थ्री आपको आमंड्स में देखने को मिलता है। तो ये सुपर फूड कहलाते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा, आपको, आप इनको काम में लीजिएगा। Human rights watch world report 2023, अभी देखो रिसेंटली क्या हुआ कि ह्यूमन राइट वॉच रिपोर्ट है जो कि पब्लिश हुई है ना, इंटरनेशनल है, 2023 का एडिशन आया, जिसमें हमारे, अ, इंडिया के बारे में जो है वो काफ़ी चीज़ें जो है वो लिखी गई, जिसमें हमारे मीडिया के बारे में बहुत कुछ लिखा गया, गवर्नमेंट के बारे में लिखा गया। इसमें लिखा गया कि इंडियन अथॉरिटीज़ जो है ना, उन्होंने क्रैकडाउन दोस्तों सोशल एक्टिविस्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा क्रैकडाउन कर दिया है, मीडिया के ऊपर कर दिया है, है ना। सेंट्रल रूलिंग पार्टी बहुत ही अब्यूजिव है और डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसी है जो कि लेके आ रही है माइनॉरिटीज़ को रिप्रेस करने को लेकर। ओके, तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि ह्यूमन राइट रिपोर्ट के द्वारा कहा गया। ओके, हमारे यहाँ पे है नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है जो कि ऑलरेडी बना हुआ है, लेकिन ये ह्यूमन राइट वॉच क्या है दोस्तों जिसने ये रिपोर्ट पब्लिश करी है? तो 1978 के अंदर इसकी शुरुआत करी गई थी हेलसिंकी वॉच के तौर पे, और दुनिया के 100 कंट्रीज़ के अंदर ये अभी अपना काम है जो कि करती है। इंटर नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है दोस्तों। हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क सिटी के अंदर है। अब इसके बारे में आपसे पेपर में ज़रूर पूछ सकते हैं क्योंकि काफ़ी बड़ा स्टेटमेंट है जो कि इनके द्वारा दिया गया है। हेलसिंकी फिनलैंड के अंदर 1975 के अंदर ये डिप्लोमेटिक एग्रीमेंट है जो कि हुआ था। ओके, चलिए आगे बात करते हैं। और सुप्रीम कोर्ट को इन्होंने वेलकम किया है, सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग को, और गवर्नमेंट के ह्यूमन राइट वायलेशन के बारे में रिपोर्ट में बताया है। ओके, इस प्रकार की और भी कई सारी रिपोर्ट आती है, ह्यूमन राइट रिपोर्ट आती है, freedom in the world report, democracy report, ऐसे कई सारी रिपोर्ट आपको देखने को मिलती है। कुछ और इंपॉर्टेंट है, national commission for protection of child right, इसका फाउंडेशन डे है जो कि अभी मनाया गया 12 जनवरी को, 18वां फाउंडेशन डे। 2005 के अंदर दोस्तों ये commission for protection of child rights है जो कि इंप्लीमेंट हुआ था, है ना। एक क्विज लॉन्च किया गया नेशनल यूथ डे के ऊपर ताकि देश में अवेयरनेस बनाया सके, और काफ़ी मेजर है जो कि इसको माना जाता है। 5 डेली के वोकेबलरीज की बात करें, पैरल का मतलब है जोखिम उठाना, बहुत ही अच्छा वर्ड है। थ्रेशोल्ड का मतलब है किसी पॉइंट के ऊपर कोई चीज़ को बना के रखना। प्रीडेसेसर का मतलब है पूर्वज, है ना, एसेंटस जिसको हम लोग कहते हैं।
और टेबलाइज का मतलब है कि किसी चीज़ को मेंटेन करना, बैलेंस जिसको कहते हैं। क्रॉनिक का मतलब कोई भी चीज़ जो कॉन्स्टेंटली कंटिन्यू हो जाए उसको क्रॉनिक कहते हैं। इसके अलावा मकर संक्रांति पे आज लास्ट डे है दोस्तों, आप अपना जो भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप कर सकते हैं। सीजीएल के लिए आप काइट 50 रेफरल कोड यूज़ कर सकते हैं। सीजीएल, सीएचएसएल, एसएससी के लिए आपको 50% ऑफ मिल जाएगा। इसी प्रकार से बाकी एग्जाम के लिए आप काइट 20 यूज़ कर सकते हैं। ईओआरओ है, के के वी एस का बैच है, साइंस का बैच है, करंट अफेयर का है, ए एल पी का है, इसके लिए आप काइट 20 यूज़ कर सकते हैं, आपको 20% ऑफ मिल जाएगा। यूजीसी नेट के लिए आप जे आर एफ अड्डा एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पे आपको काइट 10 यूज़ करना है जिससे आपको, आपको 10% ऑफ मिल जाएगा। ऑलराइट, पहला सवाल है आज का जो कि ह्यूमन राइट्स को लेकर है। तो आपको मालूम ही है कि फंडामेंटल राइट के अलावा जो यूनिवर्सल डिक्लेरेशन है ह्यूमन राइट के, उस वो प्रेम्बल के बारे में भी बात करता है, डीपीएसपी के बारे में भी और फंडामेंटल राइट के बारे में भी। तो तीनों ही आपका यहाँ पे सही जवाब है। उसी प्रकार से नेशनल यूथ डे के बारे में बात करें तो स्वामी विवेकानंद जी को लेकर बर्थ के ऊपर इसको मनाया जाता है, 12 जनवरी को मनाया जाता है। तो कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है ये पूछा गया है, तो दोनों ही इनकरेक्ट नहीं है, दोनों ही सही है। उसी प्रकार से इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो ह्यूमन राइट वॉच है ये क्या काम करता है, है ना, इसको क्या बोलते हैं, वर्ल्ड रिपोर्ट भी कहते हैं, ह्यूमन राइट की वर्ल्ड रिपोर्ट भी कहते हैं। तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आ, दो दिन की बहुत ज़्यादा न्यूज़ नहीं थी इसलिए आज का सेशन छोटा रहा, लेकिन हमारे लिए अच्छी बात यह है कि हमने सैटरडे और संडे दोनों दिन का न्यूज़पेपर कवर कर लिया। अब कल मंडे होगा तो मंडे के दिन मंडे का न्यूज़पेपर कवर कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऑलराइट, तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you everyone, good bye and have a nice day.